दुकान चोरी CCTV footage. दोस्तों, अक्सर हमारे आसपास ऐसे लोग होते हैं जिन्हें देखकर समझना बहुत ही मुश्किल होता है कि वह चोर है या फिर साधारण इंसान। ऐसे ही कुछ चोर लोग भीड़भाड़ की जगह में मौजूद होते हैं तो कोई दुकान के अंदर खुले में चोरी करते हैं। ऐसे ही कुछ चोर दुकान के अंदर चोरी करते वक्त CCTV कैमरे में कैद हो गए। तो चलिए आपकी वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखिए वीडियो आखिर तक। इस वायरल दुकान की चोरी की फुटेज को देखिए, किस तरह एक बुजुर्ग अंकल दुकान के अंदर बैठे हैं और अपने चश्मे को साफ कर रहे हैं और फिर दो लड़के आते हैं और इधर-उधर देखने लगते हैं। बुजुर्ग अंकल को कुछ कहते हैं, शायद उन्होंने पैसे का खुला मांगा और अंकल पैसे की जांच करते हैं और पैसा सही होने पर अपनी दराज को खोलकर पैसे के खुले निकालकर टेबल पर रख देते हैं। उलाच आने के लिए कपड़ा दिखाने के लिए बोलता है और कपड़ों को खोलकर देखने लगता है। फिर बड़ी ही चालाकी से कपड़े में अपने हाथ को छुपाकर पैसे चोरी कर लेता है और अपनी जेब में डाल लेता है। खुले पैसे उठाकर चल देता है। अंकल को भी कुछ समझ नहीं आया कि वह चोर चोरी करके उनके पैसे ले गया। दोस्तों, हमें लगता है चोर सिर्फ अंधेरे में चोरी करते हैं, पर इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये पता चलेगा कि कार में घूमने वाले रईस के रूप में आने वाले भी चोर हो सकते हैं। देखिए इस वीडियो को किस तरह एक सफेद कार दुकान के सामने आकर रुकती है। तभी एक बाइक वाला भी आता है और अपना रिचार्ज कराकर चला जाता है। सामने से सफेद कार में से एक आदमी निकल कर आता है, शायद वो रिचार्ज के लिए या फिर टॉपअप के लिए दुकान वाले को कहता है और टॉपअप के पैसे दुकान वाले को दे देता है और फिर पैसे का खुला मांगता है। दुकानदार पैसे का खुला देने ही वाला था, पर चोर उसके दराज से पैसे निकालकर उसे उलझाने लगता है। तभी उस चोर की महिला पार्टनर कार से आती है और वो भी पैसे के खुले मांगने लगती है। ये सब देखकर दुकानदार थोड़ा उलझ जाता है। तभी वो चोर कुछ पैसे अपनी जेब में डाल लेता है। तब दुकानदार अपने पैसे को देखता है तो उसे कुछ कम लगता है, तो दुकानदार समझ जाता है कि उस आदमी ने उसके कुछ पैसे जेब में डाल लिए और वो आदमी जाने लगता है। तभी दुकानदार बोलता है, आपने मेरे पैसे अपनी जेब में डाल लिए, और वह चोर नहीं नहीं बोलकर बड़ी ही तेजी से दुकान से निकलकर जाने लगता है। दुकानदार कुछ कर पाता उससे पहले ही चोर कार में बैठकर चला जाता है। देखिए इस वीडियो में तीन महिलाएं कपड़े की दुकान में कपड़े खरीदने आती हैं और दुकानदार कपड़े को सही कर रहा होता है। सभी महिलाएं कपड़ों को देखने की एक्टिंग करती हैं और दो से तीन कपड़े निकालकर अपने कपड़ों में छुपा लेती हैं और कपड़े खरीदने का ढोंग करती हैं, पर शायद कपड़े वाले बिजी होने के कारण इतना ध्यान नहीं दे पाते और ये चोरी करके चली जाती हैं। किसी ने सही ही कहा है कि चोर बहुत चालाक और चतुर होते हैं और अपना सारा चोरी करने का प्लान बनाकर आते हैं। ऐसा ही कुछ इस वीडियो में देखने को मिला।
ये हटा हाँ ये हटो।
आप ऐसे नहीं कर सकते।
नहीं क्यों नहीं कर सकते?
आप चोरी कर सकते हैं,
चोरी करते हो तो फिर क्यों नहीं कर सकते ऐसा?
हाँ।
ठीक है?
हम्म। ये हटवा ये हटवा। ये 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 साइड में हाँ।
आगे मुड़ो। हमारी बदनामी कराने का अभी हम आपको बताते हैं नतीजा।
हाँ ये हटाओ।
ये क्लचर कौन लगे?
आगे मुड़ो।
इसको हटा इसको हटा।
क्लचर और कम कर दे, तीन चार दे।
ये मोबाइल उसी को दे दो ना।
नहीं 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 वो नहीं मोबाइल हो रहा आप
हो गया हो गया वो हो गया इतना
पेन तो होगा ही ना चोरी करोगे पेन होगा ही होगा।
इसका खोलो इसको।
ठीक है।
हटाओ ना आप।
इसका खोलो इसका खोलो।
लेडीज में लेडीज बस में नहीं आएगी।
दो लेडीज़ को बुलाओ दो लेडीज़ को बुलाओ।
लेडीज़ को बुलाओ।
संतोष बुला संतोष मैडम को बुला संतोष मैडम को बुला संतोष मैडम को।
ऐसे कैसे पता चलेगा?
संतोष मैडम को बुलाओ।
पता नहीं कहाँ कहाँ चोरी करते हो। नहीं आती तुम्हें? आते हो लिपस्टिक चोरी
लो ये लगाओ नंबर लगाओ।
फ़ोन लगाओ तो मैं लगा रही हूँ ना मैं स्टाफ तो
इसका आप नहीं देना इसका
हाँ ये ले लो ये ले लो आपके पास।
अरे इसका साइड में कर दो ना।
पुलिस वाले तो हो नहीं ना।
पुलिस वाले क्या है? इसका साइड में इसका साइड में कर दे।
हमारा चोरी हो रहा है ना।
फ़ोन कर दो कोनी आई आता गाड़ी। सौ नंबर लिया ऑफिस यार।
अरे एक मिनट एक मिनट।
आज एक बार कर दो कोनी कॉल करके देख लो।
और तीस तीस और तीन लेडीज़ घेर के बैठ जाओ इसको। बाकी जेंट्स अपना अपना काम देखो चलो।
चलो हटाओ भाई हटाओ भाग जाओ।
इस फुटेज में देखिए एक मोबाइल की दुकान पर चार लोग आए हुए हैं और वे लोग कुछ मोबाइल के फीचर्स बताने को कहते हैं दुकानदार को और फिर दुकानदार उन्हें मोबाइल के फीचर्स समझाने लगता है। फिर एक चोर बड़ी ही चालाकी से अंदर आता है और दुकान में पड़े एक दो मोबाइल उठाकर ले जाता है और वापस जाकर वहीं खड़ा हो जाता है। तभी दुकानदार को कुछ शक होता है और इधर उधर देखने लगता है, पर उसे कुछ समझ नहीं आता कि उसकी दुकान में चोरी हो गई है और चोर लोग मोबाइल लेकर चले जाते हैं। इस CCTV footage में देखिए कैसे दो महिला एक दुकान के अंदर आती हैं और एक महिला दुकान के आगे खड़ी होती है और एक महिला इधर उधर यह सामान को देखने लगती है। दूसरी महिला बड़ी ही चालाकी से एक कस्टमर से बात करने लगती है ताकि वह मोबाइल के दुकानदारों को उलझा सके और ऐसे ही हुआ भी। महिला जो इधर उधर ताक रही थी उसने तुरंत एक मोबाइल उठा के अपने बैग में डाल लिया और ऐसे एक्टिंग करने लगी जैसे उसने कुछ किया ही नहीं। वाह रे वाह। दोस्तों, कई चोर ऐसे होते हैं जो छुप कर चोरी करते हैं, तो कई चोर दिन दहाड़े चोरी को अंजाम दे देते हैं। देखिए इस वीडियो में कैसे दो चोर मुँह पर कपड़े बांधकर दुकान में आते हैं और दुकानदार को पैसा देने को कहते हैं और दुकानदार को कुछ समझ नहीं आता। तभी एक चोर अपना बंदूक निकालकर पैसे देने को कहता है और दुकानदार डर कर अपने पैसे की दराज खोलकर दे देता है और दूसरा चोर उस दुकानदार को डरा कर रखता है और ये लोग पैसे दराज से लेकर चले जाते हैं। इस वीडियो में देखिए किस तरह एक महिला हमें दुकान में खड़ी कपड़े को देखती नजर आ रही है। शायद इस वक्त दुकान में कोई नहीं है, इसका फायदा उठाकर ये कपड़े देखने की एक्टिंग करती है और इधर उधर देखने पर जब इन्हें कोई नहीं दिखा तो वहीं चालाकी से दराज खोल के पैसे चुराने की कोशिश करती है, पर कुछ ना मिलने पर छोड़कर वापस वहीं खड़ी हो जाती है। फिर भी इनका दिल नहीं मानता तो फिर से चोरी करने की कोशिश करती है, तब तक मालिक आ जाता है और वह चोरी करने से नाकाम हो जाती है। दोस्तों, सोना पहनने का शौक सबको होता है, चाहे वह चोर हो या बड़े-बड़े लोग। ऐसा ही कुछ दृश्य हमें इस फुटेज में देखने को मिला।
जहाँ चोर ज्वेलरी की दुकान में सोना चोरी करके फरार हो गया। देखिए, ज्वेलरी की दुकान में एक चोर चेन ट्राई कर रहा है, फिर दुकानदार उसे दूसरी चेन ट्राई करने को कहते हैं, पर उसके दिमाग में कुछ अलग ही चल रहा होता है। जैसे ही दुकानदार पीछे घूमता है, वो चोर सोने की चेन गले में लेकर भाग जाता है। देखिए इस वीडियो में किस तरह एक ज्वेलरी की दुकान में दुकानदार बैठकर अपना पैसा गिन रहा था। तभी चार चोर अपने साथ बंदूक लेकर आते हैं और दुकानदार के हाथ से पैसा छीनकर उसे सब सोना देने को कहते हैं। एक चोर दरवाजे पर निगरानी रखता है, दूसरा चोर सारा सोना और पैसा और ज्वेलरी को एक बैग में भरने लगता है। दुकानदार मौका देखकर भागने लगता है, पर चोर दुकानदार को धक्का देकर भाग जाते हैं। देखिए इस वीडियो में किस तरह एक दुकान में तीन महिलाएँ आती हैं। एक महिला दुकानदार से बात करती है, दो महिला कपड़े देखने लगती हैं। यही देखकर दुकानदार उन्हें कपड़े दिखाने लगती है और एक महिला दूसरी ओर चोरी करने के मौके ढूंढती है। और फिर दूसरी ओर दुकानदार जैसे ही महिला को कुछ कपड़े दिखा रही थी तो महिलाएँ अपने बैग में दो तीन कपड़े डाल लेती हैं और इस तरह वह दुकानदार की नाक के नीचे से चोरी करने में कामयाब हो जाती हैं। दोस्तों, कोई चोर चोरी करता है अपनी मजबूरी से, तो कोई अपने लालच और अपने शौक की वजह से। आपको क्या लगता है, कमेंट करके बताइएगा। इस तरह की चोरी करना किसी इंसान को शोभा नहीं देता। इस तरह की चोरी किसी भी इंसान को नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
कोई पर आने दो, कोई दिक्कत नहीं है।
धक्का दे रही हो? धक्का कोई नहीं दे रहा मैम, एक मिनट चोरी करके एक मिनट बैठ, आराम से बैठ जाओ, पानी पी लो, लेकिन ये गलत चीज नहीं है। एक मिनट
मतलब ही नहीं, कैसे जा सकती है?
मैं ऐसे जा ही नहीं सकते।
आप पुलिस को फोन करो।
चौकी बुला के ला। अबे केडी, चौकी पर पुलिस है, बुला के ला।
ऊपर से बदतमीजी करनी है हमारे साथ।
फोन कर।
ये एक्सेप्टेड है मतलब?
क्या दोबारा बोलना एक बार, क्या बोल रहे हो?
आप आप यहाँ बैठो,
पौना घंटा। पहले बैठो, एक मिनट बैठ जाओ ना मैम। आपको कुछ वीडियो बंद कर दो तो मैं
ये हाँ हाँ ठीक है, बंद कर रहे हैं, आप बैठो। जब आपने पॉलिटिक्स कर लिया, भागने का क्या मतलब है? पीस हमारे
आप बाहर नहीं
मेरे घर में वेट कर रहे थे। You can't go from here. Sit here.
आप इधर बैठो।
बना चुके हूँ, क्या नहीं बनेगी?
आप बैठो, आप बैठो।
आप बैठो, मैंने रियलाइज कर लिया
एक मिनट
आप मार्केट में इशू बना रहे हो। एक मिनट इशू तो आप बना रहे हो ना, आप चोरी करके चुपचाप निकल के जा रहे हो, कोई तरीका नहीं है।
चोरी कर रहे थे यार, पता चोरी मेरे को पीस पकड़ा है।
चोरी करते यहाँ पे रखा हुआ था, यहाँ पे।
अंकल आप जानते हो या नहीं जानते?
अभी
जानने या ना जानने की बात एक मिनट, रिकॉर्डिंग होगी होगी आपकी?
बात ही अलग है। पूरी रिकॉर्डिंग है।
नहीं नहीं,
हाँ नहीं चलने की, चलो।
कोई नहीं खाने को हम यही बुलाएँगे।
बुला लेंगे हम खाने
पूरे हमारे पूरी मार्केट यही है हमारी।
ये रही चौकी ये रही।
आप बुलाते हैं रुक जाओ ना।
चलो
कोई बात नहीं है बैठ जाओ।
अरे चलने तो चल लो यार।
फेडअप
मैं बैठ नहीं सकती मेरे घर में गेस्ट आए हैं।
एक मिनट कोई बात चोरी करते वक्त घर में गेस्ट नहीं आए थे आपके?
आराम से बैठ जाओ।
आराम से।
मैम चोट आपके वजह
कोई नहीं आप इधर आराम से बैठ जाओ।
गुरजीत मैम कहाँ है यार?
गुरजीत आंटी कहाँ
एक मिनट मेरा फ़ोन दो यार मेरा फ़ोन दो
रुक जा यार।